हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज मैं नीट के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज लाया हूं, जो कि दिनांक सात आठ दो हज़ार चौबीस को पब्लिश हुई है। ये है आपकी काउंसलिंग के संबंध में। एमपी स्टेट की काउंसलिंग कब से शुरू होगी, ये कब तक चलेगी, फर्स्ट राउंड की, ये आपको इस वीडियो में बताऊंगा और आपको क्या-क्या करना होगा, ठीक है ना। तो एक कार्यालय आयुक्त लोक स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा छठवीं मंजिल सतपुड़ा भवन भोपाल से पब्लिश हुआ है। इसकी ईमेल आईडी ए रही है, उसकी वेबसाइट ए है। सूचना आज ही पब्लिश हुई है सात आठ दो हज़ार चौबीस को। रजिस्ट्रेशन संबंधित महत्वपूर्ण सूचना, रजिस्ट्रेशन संबंधित महत्वपूर्ण सूचना है किस किस के लिए? शासकीय स्वाध्याय चिकित्सा, दंत चिकित्सा महाविद्यालय एवं निजी चिकित्सा दंत चिकित्सा महाविद्यालय में राज्य कोटि की सीटों एवं एनआरआई सीटों पर प्रवेश हेतु नीट यूजी 2024 की ऑनलाइन काउंसलिंग के अंतर्गत पंजीयन रजिस्ट्रेशन के संबंध में सूचना ये पब्लिश की गई है। तो आपको बताएंगे कि कब से ये स्टार्ट होगी और कब तक चलेगी। तो ये है मध्य प्रदेश चिकित्सा शिक्षा प्रवेश नियम 2018 तथा समय सारणी जारी संशोधन के अधीन 2018 से ही अपना लगभग नीट स्टार्ट हुआ था शायद। इससे पहले पीएमटी होता था, उसके बाद से अभी तक नीट ही चला आ रहा है। रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा अपना? बारह आठ दो हज़ार चौबीस से आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा। और कहाँ पर जाकर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा? W W dot D M E dot M P online dot G O V dot in पर संपादित किया जाना है। इस पोर्टल पर जाकर आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, स्वयं या किसी भी कंप्यूटर शॉप से जाकर अपन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन बारह से स्टार्ट होगा और कब तक चलेगा ये भी अपन इसी वीडियो में देखेंगे। चलिए अब यहाँ पर पूरी समय सारणी दी गई है। Office of commissioner medical education Bhopal Madhya Pradesh, tentative time schedule किस किस के लिए? MBBS बीडीएस कोर्स 2024, ठीक है ना। डेट है आज ही की सात आठ दो हज़ार चौबीस, first round MBBS BDS course के लिए, ठीक है ना। पहला है online registration by eligible candidate of NEET UG 2024 on DME portal. कब से? बारह आठ दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट होना है, बीस आठ दो हज़ार चौबीस तक चलना। टोटल नाइन डेज का इसमें रजिस्ट्रेशन चलेगा, ठीक है ना। नौ दिन इसमें लगेंगे। नंबर ऑफ डेज कितने लगेंगे? नौ, ठीक है। और पब्लिकेशन ऑफ वैकेंसी, आप यहाँ पर वैकेंसी देख सकते हैं कितनी सीटें हैं अपनी मध्य प्रदेश में। इनविटेशन ऑफ अगेंस्ट वैकेंसी, मतलब अगर आप कोई भी वैकेंसी के खिलाफ अगर आप फॉर्म भरना चाहें तो भर सकते हैं। ऑब्जेक्शन उठाना चाहें तो आप सोलह तारीख तक उठा सकते हैं, ठीक है ना। Merit list, publication of state merit list, registered candidate, registered candidate की मेरिट लिस्ट कब आएगी? इक्कीस आठ दो हज़ार चौबीस को आएगी। केवल एक दिन लगेगा इसमें, ठीक है ना। ठीक है, एक दिन का टाइम लगेगा। उस दिन आपकी सोलह तारीख को मेरिट लिस्ट आ जाएगी और हाँ सॉरी इक्कीस तारीख को आपकी मेरिट लिस्ट आ जाएगी। चॉइस फिलिंग एंड लॉकिंग, एमपी डोमिसाइल रजिस्ट्रेशन कैंडिडेट, जो एमपी के डोमिसाइल, एक डोमिसाइल सर्टिफिकेट होता है वो आपका काउंसलिंग में लगता है, वो आप तहसील से जाकर बनवा सकते हैं। और चॉइस फिलिंग कब तक होगी? बाईस आठ दो हज़ार चौबीस से छब्बीस आठ दो हज़ार चौबीस, पाँच दिन तक आपकी चॉइस फिलिंग लगेगी, ठीक है ना। और फीस तो आपकी भरी जाएगी पहले ही। आगे चलिए, अलॉटमेंट रिजल्ट और फर्स्ट राउंड, फर्स्ट राउंड का रिजल्ट कब आएगा आपका? उनतीस आठ दो हज़ार चौबीस को आपका रिजल्ट आ जाएगा। इसके बाद रिपोर्टिंग टाइम क्या रहेगा आपका, जैसे reporting at allotment medical and dental in personal for documents verification के लिए और एडमिशन के लिए इकतीस आठ से चार नौ दो हज़ार चौबीस तक चलेगा। इकतीस तारीख से आपका अलॉटमेंट मिल जाने के बाद चलेगा जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है। तो अपन डायरेक्टली जाकर भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब एडमिशन लेने जाएं अपन तभी भी अपन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। तो इस चार तारीख तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेगा, लेकिन आपको चार तक है तो चार से पहले ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होगा। टोटल पाँच दिन का लगेगा, ठीक है ना। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, कैंसिलेशन और एडमिशन एट कॉलेज लेवल, अगर आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है, कैंसिलेशन करना है एडमिशन, तो इकतीस आठ से सात नौ दो हज़ार चौबीस तक अपन कर सकते हैं। मतलब अपन को अपग्रेडेशन करवाना है, for upgradation through candidate by login after admission by candidate. आप अगर अपडेट कराना चाहते हैं अपने कॉलेज को, मतलब जो आपको पसंद नहीं आया उसको अगले राउंड में ले जाना है आपको, तो वो भी इकतीस आठ से सात नौ दो हज़ार चौबीस तक चलेगा। टोटल आठ दिन तक अपन इनको करा सकते हैं, लेकिन अपडेट तभी होगा जब आप एडमिशन लेंगे। बिना एडमिशन लिए आपका अपडेशन पे नहीं जा सकता, ठीक है ना। अगर आपको कॉलेज अलॉट हो गया है तो आपको एडमिशन लेना होगा अपडेशन के लिए। अगर अलॉट नहीं हुआ तो आप डायरेक्टली सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, तब कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन सेकेंड राउंड की आपको फीस लगेगी जो कि अलग-अलग होती है। अगर प्राइवेट कॉलेज डालोगे तो उसकी फीस अलग होती है, गवर्नमेंट कॉलेज डालोगे तो उसकी फीस अलग होती है। अगर आपको कोई भी डिटेल काउंसलिंग के अलावा चाहिए, काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी डिटेल आप चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, पूरी की पूरी आपको डिटेल प्रोवाइड कराई जाएगी और हर स्थिति में आपकी सहायता की जाएगी। तो आगे की जो भी इंफॉर्मेशन आती है उसके लिए आपको क्या करना है, वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना ताकि हर वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं ऐसी ही अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।